श्री गणेशाय नमः। Bhakti Bhavna YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको दीपावली की शुभ योगों के बारे में जानकारी दूंगा और दीपावली की रात का उपाय भी बताऊंगा। दीपावली के दिन माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर के देंगी पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद। भगवान गणेश जी करेंगे मनोकामना पूरी। कार्तिक मास की अमावस्या को दीपावली का पर्व मनाया जाता है। ये पर्व बहुत बड़ा पर्व है। इस दिन भगवान गणेश जी, माता लक्ष्मी, कुबेर जी सभी की पूजा की जाती है और इस दिन माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर के घर में सुख और समृद्धि बढ़ती हैं, घर में धन्यदान बढ़ती हैं और हर प्रकार की मनोकामना पूरी करती हैं। इस दिन आपको क्या करना है, कमल पुष्प कमल पुष्प लेकर के आना है और कमल पुष्प की जितनी पंखुड़ियां हैं प्रत्येक पंखुड़ी पर श्री महालक्ष्मी नमः लिखना है। दो कमल पुष्प लेके आने हैं और एक पर श्री गणेशाय नमः और एक पर श्री महालक्ष्मी नमः। दोनों पुष्पों पर जितनी भी पंखुड़ियां हैं उनको हल्का हल्का खोल करके और रोली से आप लिख देना, क्योंकि माता लक्ष्मी जी को भी रोली समर्पित की जाती है और भगवान गणेश जी को भी। और एक पंखुड़ी पर आप अपनी इच्छा लिख देना कि प्रभु मेरी यह मनोकामना पूरी हो। ऐसा करके 108 बार श्री महालक्ष्मी नमः बोल करके माता लक्ष्मी जी को वो पुष्प समर्पित कर दें और 108 बार श्री गणेशाय नमः बोल करके वह पुष्प भगवान गणेश जी को समर्पित कर दें और एक नारियल और केले का फल भगवान के सामने रखें जिस समय आप लक्ष्मी पूजन कर रहे हो। पुत्र की इच्छा बोलें, प्रार्थना करें कि हे प्रभु हमें पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद दीजिए और वह प्रसाद उठा करके खा लेना, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। साल का सबसे बड़ा दिन है ये। इस दिन माता लक्ष्मी जी के सामने चौमुखी दीपक जलाना है, भगवान गणेश जी के सामने चौमुखी दीपक जलाना है और पितरों के सामने दीपक जलाना है। उनके सामने एक मुखी दीपक जला दें, क्योंकि इस दिन अमावस्या है, कार्तिक मास की अमावस्या है, तो बहुत बड़ा दिन है, आपकी मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, जीवन में आ रहे सारे कष्ट, सारी परेशानियां, सारे दुख दूर हो जाते हैं जो व्यक्ति इस दिन पूजा करते हैं। धन बढ़ता है, सुख समृद्धि बढ़ती है, जीवन में आ रही सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। तो भगवान आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, ये राशियां हैं जो दीपावली की रात को बहुत ज़्यादा शुभ रहने वाली हैं, बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं और इन राशि वालों को विशेष आशीर्वाद प्राप्त होने वाला है। तो दीपावली की रात को खा लें ये चीज़ जो मैंने बोला है, नारियल और केले फल और सिंगाड़ा भोग लगा करके और साथ ही पंचमेवा, काजू और बादाम का भोग लगा के खाएं। आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी, माता का आशीर्वाद प्राप्त होगा, भगवान गणेश जी प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करेंगे। लेकिन कमल पुष्प का वह उपाय आपको जरूर करना है जो मैंने आपको बताया है।